Hey guys, welcome back to my channel. यह है मेरा 4th mini vlog. तो थर्ड mini vlog में मैंने आप लोगों को अपना हेयर कटिंग दिखाया था। आप लोगों ने मेरा लुक बहुत पसंद किया और अभी मैं निकल रही हूँ कहाँ वो बताती हूँ। सबसे पहले तो मैं छाता कैरी करती हूँ गाइस, क्योंकि मुंबई की बारिश का कोई भरोसा नहीं है। <laughs> और, अ, मैं जा रही हूँ आज, अ, मैंने hair colour कराया था कुछ महीनों पहले और आज मैं जा रही हूँ रीटच के लिए। आगे मैंने ब्राउन कराया था, आज मैं फिर से उसको थोड़ा सा red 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 करने वाली हूँ। और मैं आ चुकी हूँ एनरिच। और, अ, गाइज़, अ, अभी मैं इंतज़ार कर रही हूँ क्योंकि जावेद थोड़ा बिज़ी है, वो मेरा फेवरेट हेयर स्टाइलिस्ट बन चुका है। और, अ, ये रहा जावेद, कह रहा है <laughs> कि तुमने जो फ़िल्टर लगाया ना उससे मेरा लिप्स रेड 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 लग रहा है, बट मैंने बोला कोई नहीं, इसी फ़िल्टर में तुमको <laughs> मेरे साथ ब्लॉग बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जावेद कलर लगा रहा है और कौन सा कलर है ये बाद में मैं जावेद से ही बुलवा दूँगी ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए अगर ये कलर किसी को कराना हो तो। और बस मेहनत चालू आहे। <laughs> वैसे मुझे मराठी बिल्कुल भी नहीं आती है और आती है मतलब इकड़े उकड़े तिकड़े कुठे काय झाला, और मुंबई में शुरुआत में जो बस में मैंने सीखा था उतना ही। तो सॉरी जो भी मेरे मराठी फैंस हैं, अगर मैंने कुछ गलत बोला तो। और एक आता है गप्पा बस। <laughs> तो बस यहाँ पे, अ, hair colour धीरे-धीरे कंप्लीट होने के, ए, तरफ है और यहाँ पे हो चुका है। ये बहुत ही बोरिंग पार्ट होता है वेट करना। और फाइनली हेयर वॉश हो रहा है और क्योंकि मेरा ऑलरेडी पहले कलर था, पीछे का जो रेड कलर था उसको थोड़ा सा और, और, और अच्छा करने के लिए जावेद कुछ कर रहा है। तो बस, अ, वही दोबारा काम चालू है। <laughs> और यहाँ पे ठंडे ठंडे पानी से, नहीं नहीं नहीं, हल्का गर्म पानी है, उससे बाल वॉश कर रही हूँ क्योंकि नहीं तो मुझे जुकाम हो जाती है बारिश के टाइम पे। और यहाँ पे हो चुका है मेरा हेयर वॉश फाइनली। यहाँ पे सीरम लग रहा है मेरे बालों में और जो कि बहुत ज़रूरी भी है गाइस। और यहाँ पे हेयर ड्राई हो रहा है, मैं फिर से वही कर्ल वर्ल कराना नहीं चाह रही हूँ। तो जावेद थोड़ा गायब हो गया था <laughs> फिर जावेद आ चुका है। और मेरे बाल ना सच में बताऊँ, I don't know कि मैं कितना दिखा पा रही हूँ आप लोगों को कैमरे में, बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत ज़्यादा।
ओके, इसको हमेशा ये कहना है कि मेरे फिल्टर की वजह से इसका लिप जो है वो पिंक दिख रहा है, पर इसका टैलेंट जो है वो सब इसमें नहीं आता है।
<laughs>
और मैं ये पूछना चाह रही हूँ, तुम सबको ये बता दो कि तुमने क्या कलर किया है मेरे बालों में।
मैंने ये मजेंटा रेड किया है जिसमें हल्का सा वाइन रेड कलर ऐड किया है, जिसकी वजह से ये सब वाइब्रेंसी नहीं दिख रहा है, सिर्फ सॉफ्ट कलर दिख रहा है उसमें।
मैंने ऐसे नहीं कहा कि मेरा फेवरेट हेयर स्टाइलिस्ट है।
सुंदर सुंदर बाल मेरे, मैं क्या करूँ। <laughs> वैसे मैं क्या करूँ नहीं गाइस, अगर आप लोगों को मेरा hair colour अच्छा लग रहा है ना तो प्लीज़ कमेंट्स में बताना। और थोड़ा इतराते हुए बालों के साथ लटके झटके करते हुए ये है मेरा finally look. Bye, love you. और हाँ, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर देना।